नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी किसी भी कंपनी का कंप्यूटर है और उसके अंदर कोई सी भी विंडो है तो आप अपने कंप्यूटर को स्विच ऑफ कैसे कर सकते हो, यानी शट डाउन कहते हैं जिसको, और ऑफ़ करना भी कहते हैं, पावर ऑफ करना भी कहते हैं, तो कैसे कर सकते हो, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूं और आप दोनों में से कोई भी तरीका फॉलो कर सकते हो। पहला तरीका, आपको अपने माउस की मदद से कॉर्नर की तरफ यहाँ पे आना है, तो यहाँ पे आप आइए कॉर्नर की तरफ, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेगा शट डाउन। तो मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से, शट डाउन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो कंप्यूटर है वो बंद हो जाएगा। पर अगर ये तरीका काम ना करे तो यहाँ पे आप दूसरा तरीका फॉलो करें। आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है ऑल्ट, यानी ऑल्ट वाला बटन जो है इसे दबाए रखना है और आपको प्रेस करना है एफ फोर। तो यहाँ पे एफ फोर प्रेस करें और आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको शट डाउन करने को कहेगा, तो यहाँ पे हम थोड़ा जूम करते हैं इसको, आप देख सकते हैं शट डाउन करने को कह रहा है यहाँ पे। अगर आपके पास शट डाउन का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप एरो कीज़ की मदद से इसको ऊपर नीचे कर सकते हो। तो शट डाउन आता है जैसे ही, इस पर आइए और यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर दीजिए माउस की मदद से, या एंटर कर दीजिए। आपका जो कंप्यूटर है वो शट डाउन हो जाएगा, यानी स्विच ऑफ हो जाएगा। पर यहाँ पे आपको तुरंत इसके तार नहीं निकालने हैं। अगर आप तार निकालते हैं तुरंत तो आपको दिक्कत कर सकता है। यहाँ पे एक फ़ैन चलता रहता है आपके सीपीयू के अंदर, यानी आपका जो सीपीयू है इसके अंदर एक फ़ैन चलता रहता है। जब वो फ़ैन चलना बंद हो जाए और इसके अंदर लाइट भी बंद हो जाए तो इसका मतलब आपका कंप्यूटर पूरी तरीके से बंद हो चुका है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।